Jai Shree Ram. Shree Ram Raksha Explained Part 11 और सबसे आखिरी पार्ट में आप सभी का स्वागत है। माता रामो मत्पिता रामचंद्र, स्वामी रामो मत्सखा रामचंद्र, सर्वस्वं मे रामचंद्रो दयालु, ज्ञान्यं जाने नैव जाने न जाने। दक्षिणे लक्ष्मणो यस्य वामे तु जनकात्मजा, पुरतो मारुतिर्यस्य तं वन्दे रघुनन्दनम्। लोकाभिरामं रणरङ्गधीरं राजीवनेत्रं रघुवंशनाथं, कारुण्यरूपं करुणाकरन्तं श्रीरामचन्द्रं शरणं प्रपद्ये। मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं, वातात्मजं वानरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। कूजन्तं Ram रामेति मधुरं मधुराक्षरम् आरुह्य कविता शाखा वन्दे वाल्मीकिकोकिलम्। आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसम्पदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहं। भर्जनं भवबीजानां मर्जनं सुखसम्पदां तर्जनं यमदूतानां Ram रामेति गर्जनम्। रामो राजमणि सदा विजयते रामं रमेशं भजे। रामेणाभिहता निशाचरचमू रामाय तस्मै नमः। रामा नास्ति परायणं परतरं रामस्य दास्योऽस्म्यहं। रामे चित्तलः सदा भवतु मे भो Ram रामुद्धरा। Ram रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं Ram नाम वरानमे। इति श्रीबुधकौशिकविरचितं श्रीरामरक्षास्तोत्रं सम्पूर्णं। श्रीसीतारामचन्द्रार्पणमस्तु। Jai Shree Ram. आज Ram रक्षा एक्सप्लेन्ड का पूरे भाग पूर्ण हुए। इसमें हमने वापस से श्री Ram की महिमा गाई हुई है। जैसे कि हमने कहा है कि भर्जनम भवबीजानाम, मतलब सारे भव जो बीज हैं, हमारा जो भव सागर है, रूट है, वो सारे रूट कॉजेज जिसकी वजह से हम दुख सहन कर रहे हैं वो सारे चले जाते हैं। उसके बाद तर्जनम यमदूतानाम, मतलब Ram नाम का नाम लेंगे तो यमदूत भी भाग जाते हैं। Ram रामेति गर्जनम, मतलब Ram का नाम गर्जन करना ये इतना कल्याणकारी है। और इसलिए हम श्री Ram को, माता सीता, लक्ष्मण जी, हनुमान जी को नमस्कार करते हैं। पूरा दो लाइनों का श्लोक दिया हुआ है हनुमान जी के लिए, डेडिकेटेड है। ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि हनुमान इतने बड़े भक्त थे। आज मैं आपको एक अलग चीज़ बताना चाहूँगा कि भगवान की साधना कैसी होनी चाहिए, ऐसा मेरा विचार है।
आ, कल्पना कीजिए आपके माँ बाप के विवाह का एनिवर्सरी है, मैरिज एनिवर्सरी, और आ, आप आप खुद बच्चे हो जो आप पंद्रह साल के हो, आपकी छोटी सी बहन है वो तेरह साल की है। आप सुबह जल्दी उठते हो माँ बाप के उठने से पहले और आप सोचते हो कि आज मुझे केक बनाना है। आप यूट्यूब पे ऑन करते हो, देखते हो how to make cake which your parents both like, है ना। और केक बनाने प्रोसेस में मैदा डालो, उसमें थोड़ा सा शक्कर डालो, दूध पाउडर डालो, मिक्स करो, बटर डालो, उसे बेक करो, बेक करने के बाद उसमें व्हिपिंग क्रीम डालो। ये सारा प्रोसेस तो हो गया, केक बन के तैयार होके बाहर निकल आया ओवन से, लेकिन वो जला भुना था, थोड़ा सा शक्कर भी कम था। टॉप ऑफ दैट आपने जो आटा निकाला था वो आटा का जो कंटेनर है वो निकालते समय गिर गया, थोड़ा गैस भी ज़्यादा जल गया, थोड़ा पानी भी खराब हो गया और बहुत सारे बर्तन भी बर्बाद हो गए इस चीज़ में, दो चार कप भी गिर गए। लेकिन जब इतना सब हो रहा है महाभारत आपके किचन में, जब आपके माँ बाप उठ के आके बाहर आके देखते हैं कि मेरे बच्चों ने क्या कर्मकांड किया हुआ है, तो क्या लगता है आपको, क्या वो केक की तरफ देखेंगे जो जला भुना है, मीठा भी कम है, किचन भी खराब हो गया है, या बच्चों ने प्रेम से किया है इस भावना को देखेंगे? सोचने वाली बात है। हम प्रोसीजर पे बहुत ध्यान देते हैं और भावना पे कम। पूजा करते समय ऐसे भगवान को अभिषेक करना जरूरी है, ऐसे ही उच्चारण करना जरूरी है। अरे ये मंत्र गलत कर दिया, अरे नहाए नहीं हो तो भगवान का नाम मत लो। मैं सच बताता हूँ, जब हम शरीर नहीं नहाता तभी भी हम अगर हमारे माँ बाप का माँ बाप का नाम लेंगे, जब हम समझो गिर गए तो हम बोलेंगे अरे माँ लग गया, माँ लग गया। क्या हमारी माँ नहीं आएगी हमारे लिए? आएगी ना, जरूर आएगी। वैसे ही भगवान का है, हमारा तन पवित्र हो तो अच्छा है, डेफिनेटली वेरी गुड, बट अगर नहाए नहीं है और लेकिन मन पवित्र है तो सच में वो भगवान ऊपर से यहाँ भाग के आएंगे। ये मेरा स्वयं का अनुभव है। वो जगन्नाथ जगदीश्वर आपके लिए आएगा, जरूर आएगा, लेकिन आपने उसे प्यार से बुलाना चाहिए। वो नहीं देखेगा कि केक कैसे बना है, जला है, मीठा है, नहीं ना। आपके माँ बाप भी देखिए केक देखेंगे तो वो उसे प्यार से एक्सेप्ट कर लेंगे। जब हम भगवान को, जिसको किसी चीज़ का अटैचमेंट नहीं है, किसी चीज़ में उसे कोई अटैचमेंट नहीं है, मोह नहीं है, हमारे माँ बाप तो हमारे जैसे इंसान हैं, उनका भी चीज़ों में मोह होता है और वो भी चीज़ें टूट जाएं तो भी वो बच्चे का प्रेम भावना देख के खुश हो जाते हैं। वो परमात्मा को अच्छे भाव से, प्रेम भाव से अगर आप याद करोगे तो वो आपकी रक्षा के लिए, आपके कल्याण के लिए, आपके उद्धार के लिए अवश्य आएंगे। इस अच्छी भावना, अच्छे विचार से आज हमारा Ram रक्षा एक्सप्लेन पूरा होता है। हम अगली बार नया स्तोत्र लेकर आएंगे और उससे एक्सप्लेन करेंगे। Jai shree Ram.